Hello friends, welcome to my thread craft. आज मैं आपके लिए फ्लावर बनाकर लाई हूँ जो आपसे शेयर करूँगी। तो देखिए मैं टू कलर में मैं फ्लावर बनाई हूँ। तो चलिए देखिए इसे मैं स्टार्ट करती हूँ बनाने के लिए। बहुत ही इजी डिजाइन है और इसे बनाकर बहुत सारे चीज़ें में आप यूज कर सकती हैं, जैसे कि फ्रॉक में लगा सकती हैं, कैप में लगा सकती हैं, शूज़ में लगा सकती हैं और ये फ्लावर बनाकर आप तोरण भी बना सकती हैं। तो इसे स्टार्ट करती हूँ बनाने के लिए मैं। इसके लिए मैं देखिए ग्रीन कलर का ऊन ली हूँ और two point five M M की मैं क्रोशिया यूज कर रही हूँ। देखिए लिखी हुई मिट गई है यहाँ पे। इसके बाद देखिए इस तरह से मैं शेप बनाऊंगी। देखिए इस तरह से सर्कल की तरह। इसके बाद वन चेन बना लूँगी यहाँ पे। वन चेन बनाने के बाद यहाँ पर इस तरह से सिंगल क्रोशिया बनाऊंगी। दोबारा देखिए इस तरह से सिंगल क्रोशिया बनाऊंगी। देखिए इस तरह से सेम इसी तरह से मैं पूरी ट्वेल्व सिंगल क्रोशिया बना लूंगी। तो देखिए फ्रेंड्स मैं पूरी ट्वेल्व सिंगल क्रोशिया में बना ली हूँ। इसके बाद देखिए ये जो धागा दिख रही है छोटी वाले, इसको इस तरह से पकड़ के मैं खींच लूँगी, जिससे कि बीच में हॉल नहीं दिखेगी। देखिए इस तरह से इसे मैं टाइट कर लूँगी। इसके बाद देखिए यहाँ पे मैं क्रोशिया डालूंगी और स्लिप स्टिच बनाते हुए ज्वाइन करूंगी। देखिए इस तरह से। इसके बाद यहाँ पे मैं टू चेन बनाऊंगी और देखिए इस तरह से यहाँ पे क्रोशिया डालूंगी और इस तरह से स्लिप स्टिच निकाल लूंगी। इसके बाद मैं वन चेन बनाऊंगी और देखिए नेक्स्ट चेन में क्रोशिया डालूंगी और इस तरह स्लिप स्टिच बनाते हुए निकाल लूंगी। वन चेन स्लिप स्टिच बनाते हुए निकालूंगी। सारे चेन में इसी तरह से मैं बनाते हुए कंप्लीट कर लूंगी ट्वेल्व चेन में। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से मैं ट्वेल्व चेन बनाते हुए कंप्लीट कर ली हूँ। इसके बाद यहाँ पे मैं क्रोशिया डालूंगी, लास्ट में स्लिप स्टिच बनाते हुए ज्वाइन कर लूंगी। वन चेन बनाकर ये धागा को मैं उनको कट कर लूँगी। देखिए इस तरह से शेप बन गई है। इसके बाद देखिए बैक साइड से चैन की टू धागे होती है, तो ऊपर वाले जो धागा था उसमें मैं डिजाइन बनाई हूँ और जो पीछे वाले जो धागा है वन धागा, इसमें मैं क्रोशिया डालूंगी। देखिए इस तरह से दिख रही है सारे चैन की धागा, तो इसमें मैं क्रोशिया डालूंगी। यहाँ पे मैं पिंक कलर का ऊन ज्वाइंट कर लूँगी।
देखिए इस तरह से। इसके बाद यहाँ पे थ्री चेन बनाऊंगी, वन टू थ्री। इसके बाद सेम इसी जगह पे मैं क्रोशिया डालूंगी इसी चेन में और इस तरह से डबल क्रोशिया बनाऊंगी। इसके बाद क्रोशिया पर टू बार धागा लेते हुए मैं ट्रिपल क्रोशिया बनाऊंगी। देखिए इस तरह से वन टू थ्री, थ्री बार में से निकालूंगी। इसके बाद देखिए दोबारा क्रोशिया पर थ्री बार धागा लूंगी, वन टू थ्री। सेम इसी जगह पे क्रोशिया डालूंगी और देखिए इसे फोर बार में निकालूंगी, वन टू थ्री फोर। देखिए फ्रेंड्स, तो इस तरह से मैं बना ली हूँ यहाँ पे। इसके बाद यहाँ पे वन चेन बनाऊंगी। वन चेन बनाने के बाद देखिए यहाँ पे मैं थ्री चेन बनाई थी, तो यहाँ पे मैं क्रोशिया डालूंगी। तो पहले मैं देखिए इस तरह से क्रोशिया पर वन बार धागा लेते हुए इस तरह से क्रोशिया डालूंगी और फंदे उठाऊंगी, इसे लुप्स भी बोल सकती हैं। तो इस तरह से मैं यहाँ पे नाइन बार फंदे उठा लूंगी। देखिए one two three four five six seven eight nine. देखिए नाइन बार मैं फंदे उठा ली हूँ। इसके बाद देखिए इस तरह से टू टू फंदा छोड़ते हुए बंद करूंगी। देखिए इस तरह से one two three four five six seven eight nine. Nine बार में इसे मैं इस तरह से टू टू फंदा छोड़ते हुए मैं बंद कर ली हूँ। देखिए इस तरह से बन गई है। इसके बाद यहाँ पे मैं थ्री चेन बनाऊंगी, वन टू थ्री। और देखिए ये जो धागे दिख रही है इसमें मैं क्रोशिया डालूंगी और इस तरह से स्लिप स्टिच बनाते हुए ज्वाइन कर लूंगी। देखिए इस तरह से।
इसके बाद देखिए ये जो नाइन बार में मैं बंद की हूँ तो देखिए छोटे छोटे धागे दिख रही हैं। तो ये सारे धागे में इस तरह से मैं क्रोशिया डालूंगी और स्लिप स्टिच बनाते हुए ये धागा को मैं नीचे की ओर लाऊंगी। देखिए इस तरह से स्लिप स्टिच बनाते हुए इस तरह से धागे को मैं नीचे लाऊंगी। देखिए इस तरह से बन गई है फ्लावर की वन पंखुड़ी। इसके बाद देखिए इसकी नेक्स्ट चेन में मैं क्रोशिया डालूंगी और स्लिप स्टिच बनाते हुए ज्वाइन करूंगी। इसके बाद देखिए इसकी नेक्स्ट चेन में क्रोशिया डालूंगी और स्लिप स्टिच बनाते हुए ज्वाइन करूंगी। इसके बाद थ्री चेन बनाऊंगी। तो देखिए इस तरह से फ्लावर की वन पंखुड़ी कंप्लीट हो गई है। सेम इसी तरह से दूसरी पंखुड़ी बनाऊंगी, जैसे कि यहाँ पे थ्री चेन बनाई हूँ। इसके बाद मैं डबल क्रोशिया बनाऊंगी, क्रोशिया पर वन बार धागा लेते हुए। इसके बाद देखिए क्रोशिया पर टू बार धागा लेते हुए इस तरह से थ्री बार में इसे निकालूंगी। इसके बाद देखिए क्रोशिया पर थ्री बार धागा लूंगी मैं, वन टू थ्री। सेम इसी जगह पर क्रोशिया डालूंगी और इसे फोर बार में निकालूंगी, वन टू थ्री फोर। देखिए इस तरह से बन गई है। इसके बाद वन चेन बनाऊंगी और सेम उसी तरह से जैसे कि पैटर्न बनाई हूँ सेम उसी तरह से दूसरी पंखुड़ी बनेगी। इस तरह से नाइन बार में इस तरह से लूप्स में उठा लूंगी। One two three four five six seven eight nine. और टू टू धागा छोड़ते हुए इस तरह से मैं बंद करूंगी। वन टू थ्री, नाइन बार में इसे बंद करूंगी। फोर फाइव सिक्स सेवन एट। इसके बाद ये लास्ट में देखिए थ्री है, इसको मैं बंद कर लूँगी थ्री धागा। देखिए इस तरह से नाइन बार में इसे बंद कर ली हूँ। इसके बाद थ्री चैन बनाऊंगी और सेम इसी जगह पे मैं क्रोशिया डालूंगी। इस तरह से स्लिप स्टिच बनाते हुए ज्वाइन कर लूँगी। इसके बाद स्लिप स्टिच बनाते हुए यहाँ पे मैं लाऊंगी। देखिए ये जो धागा जो दिख रही है जिसे कि मैं नाइन बार में बंद की हूँ और उसमें क्रोशिया डालूंगी और इस तरह से स्लिप स्टिच बनाते हुए धागा को मैं नीचे की ओर लाऊंगी।
देखिए इस तरह से। इसके बाद देखिए इसकी नेक्स्ट वाला जो चैन है इसमें मैं क्रोशिया डालूंगी, स्लिप स्टिच बनाते हुए ज्वाइन कर लूँगी और इसकी नेक्स्ट चैन में क्रोशिया डालूंगी और स्लिप स्टिच बनाऊंगी। इसके बाद थ्री चैन। तो देखिए इस तरह से फ्लावर की टू पंखुड़ी मैं कंप्लीट कर ली हूँ। सेम इसी तरह से मैं सिक्स पंखुड़ी बनाकर कंप्लीट कर लूँगी। देखिए फ्रेंड्स, मैं पूरी सिक्स पंखुड़ी बनाकर कंप्लीट कर ली हूँ। इसके बाद देखिए यहाँ पे मैं क्रोशिया डालूंगी और स्लिप स्टिच बनाते हुए ज्वाइन कर लूँगी। वन चेन बनाकर ये ऊन को मैं कट कर लूँगी। तो देखिए इस तरह से ये फ्लावर कंप्लीट हो गई है। देखिए बहुत ही सुंदर लग रही है और बनाने में बहुत ही ईजी है। आप इसे बहुत ही आसानी से बना सकती हैं। और ये जो धागा जो दिख रही है इसको अंदर करके मैं फिनिशिंग कर लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैं फ्लावर कंप्लीट कर ली हूँ। देखिए बहुत ही सुंदर लग रही है। आप इसे बहुत ही आसानी से बना सकती हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.